इसमें दो सावा में जो कोरोना की स्थिती हुई लोगों ने ऐसी चिकिस्था पड़कियों को अपनाया जो बिना मेडिशन के, बिना साइड इफेक्ट के लोगों को की करे हैं तो नीरो थरपी आपकी लाइफ के शुरुबात से लेकर आपकी लाइफ के एंड तक और हर उमर के दराज तर जो जो परेशानिया आती हैं उसमें आपकी मदद कर सकती है हमारा इंजेक्शन माला दूर आता है उसके अंदर यूरिया है उसके अंदर ऑक्षटोशिन है जो की इन फ्यूचर में फिमेल्स में हॉर्मोनल इंबैलेंस का करन बन रहे है जिससे कि हम अर्निंग करी सकते हैं साथ में लोगों को उनकी बीमार्यों से भी मुश्य रिला सकते इसको सुनेट करने का सिर्मार्यों का क्या है बीज़वारी दर्किया भीज़वारी दर्किया और ऐसे आधे-धे में की मरप कर लीजिए आपका डायरेशन इपकी दिन में इंपूब होनी लग जाएगा आप सभी का बहुत-बहुत स्वाबत है आज हमारे साथ हैं श्री नवल किशोर जी जिनकी में जितने अचीवमेंट्स के बारे में बात पताओं वो बहुत ही कम है हमारे नवल जी को experience है 17 से जादा सालों का और हूँ बहुत ही professional और senior neurotherapist है और इतना ही नहीं उनकी training श्री लाजपत राय जी के अटर हुई है जो father of neurotherapist है और रही बात सर के achievements की तो उन्होंने Asia Book of Hearts रिकॉर्ड में अपने video uploads का record कायम किया है अभी recently उन्हें 2,000 uploads on single topic के लिए अवाट किया है Sir, welcome to the show, बहुत-बहुत स्वागत है दने बाद करता हूँ आपका और जयम आता ही आपका ये जो broadcast है बहुत खास्तों से मैं देख रहा हूँ पिसले कई सालों से आप ladies के लिए या females के लिए या home makers के लिए ये बहुत अच्छा program आप करते हैं और बहुत लागों वीवर्स हैं इसके मैं भी continuous देखता हूँ कि काफे लोग इंस आपके topics से related lab लेते हैं अपने help के लिए अपने इन हमें डोल के लिए कि लिए कि आपने आप को अपडेट कर सकती है न्यूर्ट करते हैं अपने आप को सब्सक्राइब अपने बारे चुछ का आइब है तो ऐसे मेरे भी मन में थी लेकिन मैं यह चाहता था कि कुछ ऐसा करू प्रोफेशनल जानगे पैसे तो आएं लेकिन लोगों की भलाई इसमें हो तो उसके हिसाब से बने सोचा कि हीरो थर्फिक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे कि हम अर्म को करी सकते हैं साथ में लोगों को उनकी बीमार्यों से भी मुक्ति रिला सकते हैं जानगी आज वो सबसे ज़्यादा है और वी हर तप्पे का रिक्ति चाहें वो इस्टुडेंट हो चाहें वो पॉफेशनल हो चाहें वो बिजनिसमेन हो चाहें होमेकर्स हो सभी लोग कहीं न कहीं आज हैल्थ से रिलेटेट कुसे प्रॉब्लम से परिशान है तो फिर मुझे लगा कि हैल के फिल्ट में करते हैं और खास तोर से वहां पर जहां हम बिना किसे मेडिसिस के लोगों को पीड़ सकते हैं तो फिर नीरो थरपी शुरुबात करी और 17 साल आज हो गए है हजारों के संख्या में आज लोग गर ट्रीटमेंट लेकर खीक हो चुके हैं और लाकों के संख्या में नीरो थरपी उन लोगां तक कौन सी है इनको जुरूरत है और लगबत 300-3500 लोगों को हमने पॉफेशनल नीरो थरपिस बनाया है जो पूरे देश भर में नीरो थरपी के संटर चला रहे है और लोगों को नीरो थरपी के द्वारा खील कर रहे है तो इस तरीके का हमारा कहले है तो मैं वीवर्स आप देते हैं सर में जो सेभा वहाब था उनोंने सिर्फ अपने तक सीमित नहीं रखा उसको और आगे लेके गए है हमारी यूवा पीली में उसके गुर्ड डाले है बहुत बढ़िया है सर मैं यह जाना चाहती हूं कि यह जो हमारी नीरो थरपी है यह जो हमारी प्रोड़ी रही है हमारी इंदुस्तान की रहे है भाड़ी चिल सब्सक्राइधि है और अगर मैं कोमी की बॉडी अपने आपको खुद हील करती है तो ऐसा सही है क्यों कि अगर हम बुखार ओ ऑं जटा है अगर हम दो तीम दिन रेस्ट करे तो बुखार अपने अप यानि कि बॉडी अपने आपको हील कर रही है और आइरोवेड इसे ही अलग-अलग साखाएं हैं जैसे उसमें भी अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं जैसे आज अगर आप देखें अलोपैथु में थडी का अलग डॉक्टर होता है आपके नर्वाज सिस्टम का अलग ड करते हैं और जैसा आपका कोशन था कि इस्टेवलिस्ट जो किस्टा पदतिया हैं उन से कैसे अलग है इस्टेवलिस्ट में हम सबसे पहले देखनें कि हमारा अलोपैथी जो लगबग 200 साल से इंडिया में इस तरीके से प्रोग्रेस करना है कि बड़े-बड़े होस्पिटल में एडिशन नहीं मिलते हैं या MBBS बनने के लिए जो स्टुनेंट से वह मारा मारी करते हैं कि वहीं आज हर मापाप का सबना होता कि हमारा बच्चा डॉक्टर बने हैं तो नीरोथरपी के हैं एक उन लोगों के एक अपोर्शुनिटी है जो लोग एक कैरियर बनाना चाहते हैं और इस समय पर इसमें दो कालों में कोरोना की स्टुनिटी हुई लोगों ने ऐसी चिकिस्सा परत्यों को अपनाया जो बिना मैडिशन के बिना साइड इफेक्ट के लोगों के लिए ना को के वल ट्रेंपन के पार बल्कि रोजगार के तौर पर भी काम करने वाली है और कर दो में के लिए जरुधा बल्लु आपके जरुद्धा में के बल्लु परती है जब हम किसी इमर्जेंशी में बहुत सब्सक्राइब और मिशन हो गया है या कोई ऐसा पार डेमेज हो कि इसका आपरेशन ही एक माग प्रिला जाए यार सर्जिरी ही एक माग प्रिला जाए तो कुछ दमेपन में एलोपेटी की तरफ जाना चाहिए, बाकी तो आप उसी सभी बीमारियों के लिए पिद्धा शाहरा एलोपेटी की अपना लेका निरोथेरपी का ले सकते हैं. एपने बीमारियों को बीमारिया अपने बादी को बाहरा निकाल सकते हैं, अपने आप को बाहर निकाल सकते हैं. कि अच्छी हीलिंग होती है जो बॉडी को लॉंग टॉप में बेनेफिक्ट देती है तो सर इसमें जो हमारी हमारी हमें पर घर को चलाने की जिम्मेदारी है अकर वो बीमार है तो यह समझले चीए घर का हर वट्की बीमार है जी करते हैं कि एक परसं एक व्रै गर एक आदमी बीमार है तो इसको पूरा वापी हम गार अगर वो बीमार है तो उसके मतलब है कि वो सारा रूटीन गरबर हुजएगा घर का तो इसका मतलब पुरा पुरा घर भीमार हो जाता है तो उनके लिए नीरो थरफी बहुत वैलिफिट है सबसे पहले तो उनको यह समझना चाहिए कि अपनी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है उनको उनको यह समझना पड़ेगा कि उनके अपना जीवन दूसरों के लिए और अपनी लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी है तो उनको अपना टाइम पर खाना खाना चाहिए या मुझे भी अपने टाइमने होना है, मुझे भी नींद पूरी ले दू चाहिए, मुझे भी डेली एक्ससाइज पढ़ना है, आम कुछ न कुछ करना चाहिए, अपने आपको फिटर में है, नीरो धरफी उनके लिए मदद करती है, कि जब वो बीमार हो जाए, क्योंकि मुझे भी नीरो धरफी काम करती है, जब आप कुछ उमर दराज हो जाते हैं, यानि कि आपकी एज फेट में, थाटी साइब से लेकर 40 के बीच ने जाती है, तो ये डीजनेरेशन का गैप है, यानि कि डीजनेरेशन की एज है, इस दोरान आपकी बॉड़ी चेंजिस आते ह जाते हैं, तो उस दरान हड्या कमजोर होती है, तो इसके लिए हमारे नीरो धरफी के डीजनेरेशन है, फिर उसके बाद 45 से प्लच जाते हैं, तो ये मोनोपोस का टाइम करेट चल रहा होता है, तो इस समय पर फीमेल्स के इंदा इडिटेशन, उनको अलग-अलग के ख्या जवाब देजते हैं, तो उस दिए नीरो धरफी आपको नेचरल तरीके से कैसे हम अपनी आपको उन बीमारी सो बचा सकते हैं, इसमें भी मदद करते हैं, तो नीरो धरफी आपकी लाइफ के शुरूबात से लेकर आपकी लाइफ के एंड तक, और हर उमर के दराज तर जो परेशाल आपकी अंवे उसमें आपकी मदद कर सकते हैं. मेरे प्यारी हाल इकड़ाकरस आप देख सकते हैं, कि आपने जो लाइफ में बढ़दाव आते हैं भी नहीं ऐज़ के साथ जो चिंज आते हैं हैं यह दो और इंसान को भी समय के साथ बढ़लना पड़े गा अड़ाप्त – वा अदाप्तलना पड़ेगा कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो मेडिसन्स नहीं खाना चाहते हैं पर वो ठीक होना चाहते हैं उन्हें समझ में नहीं आता हो क्या करें जैसे सर ने बताया कि PCOD की प्रॉब्लम्स है जो मेंस्टुरल पीरियोड साइकल्स के काइम पर होती है यह आजकर बहुत कॉमन है और वी किन से लिए यह लाइस्टाइल प्रॉब्लम्स हो चुकी है आजकल की तो उन सब के लिए आप ट्रीप्मेंट ले सकते हैं और अपने आपको दुरूस और तंदुरूस कर सकते हैं तो सर जैसे मैंने अभी यह बात तोगी की लाइस्टाइल की दुमाना आजकल का कुछ जिससे भी पूछो किसी को कुछ ना कुछ तखलीफ है विमारी है तो अब आजकर जैसे हम अपने दॉक्तर से और मेंटोर से सुनते हैं यह तो अजकल की लाइस्टाइल डिजीरिस का मतलब है कि आपने अपने पूरे दिन के रूपीड में चोटी छूटी डल्कियां करते चले जाते हैं और जिनकों हमें नहीं लगता कि यह दल्पियां है और वही कहीं नहीं गई वो छुटी-छुटी दल्पियां हमारी बिमारी का कारण बन जाती है जैसे हमें शुबह उठते ही डारेक्ट पैर को जमीन पर नहीं रखने हैं तो आपको आपने ध्यान नहीं दिया और आपको यह हो गया क्योंकि बॉड़ी में टेंपरेचर को मिंटेन नहीं कर पाया वहत पुरांत ऐसे ही दूसरे तोड़ पर अगर हम देखे कि लाइफस्टायल में मैदे का इस्तमाल बहुत जादा करते हैं खाने पीने में चाया पिज्या हो बर्गर हो चाउमी हो तो मैदा क्या है इसमें दोड का जितना हमें वैने फेलेंस से ज्यादा हमें मिटान हैं क्योंकि हमारा सिंटेसाइज दूद आता है हमारा इंजेक्शन वाला दूद आता है उसके अंदर ऑक्षटोशिं है जो कि इन फ्यूचर में फिमेल्स में होर्मोनल इंबैलेंस का कर्ण बन रहे हैं तो पीश तो मिल्क इस समय पर हमारी लिए वेरिपेट नहीं है यह हमको जाना चाहिए और आप भी जानते हैं कि दूद की खपत मतलब जितनी हम उसका खपत करते हैं या यूज करते हैं 10% ही एक्षो में दूद निकल रहा है यानि कि दूद आजकल जो सिर्फिसाइड है वो हमारी लिए भीमारी का कारण है सबसे पांच वा सबसे महत्तून कारण है कि हम जो डेली रूटीन में सोने का तरीका गलत है हमारी बॉडी अपने आपको हील जरूल करती है लेकिन एक टाइम लिमिट में करती है कि रात को जब आप 100% रिलेक्सेशन की आवस्ता में होते हैं रिलेक्स बॉडी होती है तब और वो 11 वजे से लिकर 5 वजे की नीद आपकी कंबल सरी है अगर हम देखेंगे कि 11 वजे तो हमारे घरों में खाना बन रहा है हमारे 11 वजे तो हमारे घरों की कोकर की सेटिया मस्ती है तो 12 वजे खाना खाता है एक बज़े तक सोते हैं यही लाइब इस्टैल की भिमारी है आपको इंसोम्निया के तौर पर, क्रमोने इंबैलेंस के तौर पर, मोटापा के तौर पर PCOD यह निकल कर आती है तो कि बड़ी को रेस्ट का टाइम ही नहीं मिला आप 11 वजे सो नहीं रहे हैं तीन बज़े सो रहे हैं मुवी देर लें लक टॉप पर काम कर रहे हैं तो 11 अगर हमें लाइफ इस्टल की भिवाली से बचना है। बिल्कुल, आप देख रहे हैं कि एकना नीचर ने कुछ चीज़े बनाई है, फ्रेम की हैं, जैसे सर ने बताया, दिल है, रात है, वो इसलिए ही बनाई गई है, ताकि आपका माइंसेट रहे कि दिल है तो हमें काम करना है, रात है तो हमें आराफ करना है, अगर आप इन तो आप बहुत सारी बिमारियों से अपने आपको बचा सकते हैं जी सर यही जिस्टेस्ट का? जी बिल्कुल प्रकर्टी ने जो चीज़े बनाई है हमें प्रकर्टी के साथ चलगाची है हम कितने भी एडवांस करने हुझे अगर हम प्रकर्टी अगेस्ट गएंगे तो कहीं ने कि हम बीमार पुदू पड़ेंगे जी सर जैसे अब हम बात करें तो फ्यूचर ऑफ नियूरो थेरपी क्या है हमारा? फ्यूचर ऑफ नियूरो थेरपी देखें आने वाले समय में ट्रिट्मेंट के पार्ट पर लोग बहुत अभियर हो रहे हैं वो जानते हैं कि एलोपेटिकी सिंगल मेडिसिन क्या है जितना फायदा नहीं करेंगी उससे ज्यादा नुक्सान करेंगी मेरे पास दिन बद में बहुत सारे पेसेंट्स आते हैं वो हजारों लाख रोपे के अपने इलाज करा चेख होते हैं और जब आते तो केते कि हमारी जर्थ महीं बिमारी शुरुआत है हमने उसके लिए ट्रिट्मेंट सुरुआत करी लेकिन कही न कही न कही वो भीमारी तो ठीक न हुई और भीमारियां हमारे अंदर आ गई तो कही न कही आज की जो medical science है वो side effect वालिक हो रही है जितने फायद हैं उससे जादा नुकसान है नीरोथरपी पहले चीज तो आपको body को natural तरीके से ठीक कर रही है इसमें कोई medicine नहीं है कोई side effect नहीं है आपकी body के system को केवल stimulate करना नीरोथरपी है scientific तरीके से हैं दूसरा treatment के पार्ट पर इसको कर सकते हैं रोजगार के तौपर की लोग इसमें अपना carrier बना सकते हैं और बहुत जल्द ऐसा समय आने वाला है कि जब माता पिता पेरेंट्स से कहेंगे कि हमारे बच्चे को नीरोथरपीस बनना है डॉक्टर बनना इक अलग बात है इंजीनियर बनना इक अलग बात है बहुत जल्द ये भी आने वाला है कि मेरे बच्चे को आयर्वेक याका बनना है मेरे बच्ची को एको प्रैशर का ही रिसेश्यख्य बनना है, मेरे वेटे को निरो थ रहपिस बनना है, तो होकि धीरे- Delhi- celebrant मेड़िक चिकिस्टा प्रांख्मिक चिकिस्टा के तौर जाने वाले हाँ और लोगड़ी धीरी- בחry- delivery इनको आज भी लोग आयरवेट को, नेच्रोपेट को, योग को, नीरो थरपी को अपना रहे हैं. तो बोल्डरन एप्रोचिनिटीटीज हैं, जो कैरियर बनने चाहते हैं, जो अपना इलाज कराना चाहते हैं, उस तब इन चिस्ता परदप्यों के सारा ले सकते हैं. जय से हम नीरो थरपी के बारे में बात कर रहे हैं, तो आज पीज हमें इसके कुछ बेसिक ट्रेटमेंट्स कताईएं? अगर बॉडी के अंदर एसेड बढ़ेगा तो एसेडोसिस की प्रोब्लम्स आएगी अगर अलकलाइन बढ़ेगा तो एलकलाइस की बीमारी आगी तो सिंपल फॉर एक्जेंपल में आपको पताता हो कि हम कैसे खुद का भी चेक कर सकते हैं कि हमारी बॉडी एसेडिक है या अ बढ़ेगा तो एसलॉसिस की प्रोब्लम्स आए यसे लो की होनाा हाइपो होना डावी होना जोइंज होना हमारे समरपॉड है। दोनों बढ़ सकते हैं क्योंकि जो फिल्ट्रिशन रेट है तो हमारी बॉडिज इसको फिल्टर करती है तो यह दोनों ही गरबर हो सकते हैं और दोनों करिश्टी के सिंटम्स आ करते हैं आपने बहुत सारे ऐसे लोग देखेंगे जिनको हाई वीपी भी है और डियबेटीज भी है तो डियबेटीज एसे रिखेंगे हैं यह दोनों ही गरबर हो सकते हैं अब इसको कैसे चेक करते हैं यह आपके वीवर्स के लिए हैं कि घर में हम इसको बैलाइस कैसे करेंगे और इसको अगर हम बीच में से फकड़ें और हलका सा त्विष्ट करें इस तरीके से इस तरीके से पकड़कर इसको त्विष्ट करें थोड़ा प्रेशर के साथ करें और सेम इसकी प्रेशर को हम राइट में क्रियेट करें तो सेम प्रेशर से हम लेफ्ट में फोर्ट प्रिंग पेला जातेर जाते हैं। अगर उनको लेफ्ट में पेल जाते हैं। अगर दोगले करें Kung vikt Rodino, आप जाते हैं। तो गुगल आपको लिस्ट दे देगा कि यह सिम्टम्स होते हैं जब आपकी बोडी आसे को अपने साथ मैच करिए कि आप मुझे भी ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं एसे एसे एलकलोसिस के बने पर अलकुलाइन वाले हैं तो आपको समझ आएगा कि हा मेरी कोडीक करक्क है कि मेरी या तो एसे एलकलोसिस है अब इसको बैलेंस करने के लिए हमारे नेचर ने तीन और ग्रांज बनाएं किन शिस्ट एक अच्छे बात देखिए है कि भगवान ना 2 लंग्स बनाए है अगर दोनों लंग्स का खाम एक ही होता तो बीच में एक लंग्स बनाए है इसका रीजन यह है कि left lungs आपका acid को filter करता है और right lungs आपका alkaline को filter करता है ऐसे ही left kidney आपकी acid को filter करते हैं, right kidney आपकी alkaline को filter करते हैं, इसलिए ये दो बनाये हैं, दोनों का nature अलग है, तो अगर आपको acidosis की problem है, यानकी acid की symptom आ रहे हैं, left में pain हैं, तो सबसे पहले आपको एक क्रिया करनी हैं, जिसमें मुखाद उती हुलते हैं, कि लंबी गहरी आप मैसूज करें, इसको हाथ को ऐसे रखें, और अब हम क्या करेंगे, लंबी गहरी स्वांश लेंगे, और हूँ करके छोड़ेंगे, जैसे pipe में फूप मार रहे हैं, आप देखेंगे, हाँ करने पर गरम है, और हूँ करने पर ठंडी है, दोनों हमने केबल स्वांश को ल तो यानि कि सबसे पहले अगर आपको acid की problem है, तो आपको 10 बार acid वाली problem, यानि कि घरम हाँ चोड़नी चाहिए, ऐसे लगाता है, दस बार करने, फिर एक मिनिट का gap रखने, एक मिनिट के gap के बाद में फिर गरम हाँ चोड़नी है, ऐसे 3 round करने है, अगर आपको पुल्का पैने हाँ, एक मिन लुपा कर लेजिए दिनमे ऐसे दिन में को भी बाहता है। ये अगर बहुत पैने हाँ है, और आपने करागा दक था हैं, तो बाद लेक मिनिट कर दो चाहिए तो पिर इस अपने हाँ, आपने यी पेन हाँ इस सुबहें का मिन थ इसको सुवैं रुपाय करते हैं, आपका विपी लो है एक्षी दिन के राग़ जाएगा, आगर आपको जॉइंट्स पेन है तो अगर आपको अगर अल्कलाइन में पाने लग जाएगा, जिक है, तो यह होगा, अगर आपको अल्कलाइन पेन था और तो आपने थंडी हवाज पहले हैं इस हेवार से किया बॉडी से अल्कलाइन डाउन जाएगा और आपका अगर हाई बुपी है तो 21 दिन के बाद भाद भोग ठीक होग जाएगा अगर आपको अगर अगर प्रिधिंग एक्सराइस के बाद में अब हाथ रखे हैं एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ नो तो यारे बारह आपने लंग्स के आगे वाले एंग्रियों पार को चुलिए करें और लंग्स तो यह वाला लंग्स अपना काम करें इसका काम है कि अगर आपको राइट में पीलता है तो यह वाले लंग्स को समझें तो सबसे पहले हमें बॉड़ी की नीचर को समझें वी हो आपको बीपी की हो शुगर की हो जोइंट स्कें हो पेट की हो तो कि बीमारी बॉडी की नीचर से आएगी अगर आपको बैलान से खुटो को बीपारिघ नीचर कोई नीचर के तो आपको मेरा थीक करने का सबसे तरीका है कि आप मेडुला ट्रिट्मेंट है उससे हम बीजवाद जैसे यह आउन कि इसे उपर से नीचे रवीं करें एक लो 3 4 उपर से नीचे रवीं करें वह यह 20禁र करें पहले लेप में करें इसे एक लो 3 4 5 6 नो 10 11 12 14 15 17 17 19 20 20 को पारेधर में दुश दर इदर किया और 10, 11, 12, 14, 15, 16, 18, 18, 19..20 वीज बारी प्रकिया टेरकिया पीज बारी यझी तो के लिड़। एक WIBTर अम्हारी तॉल्ड़ स्कूलेटी नियो होगी भी है अज़ हमारे पूरे डाइगे रीजिशिटि Palest Camdate कर सकती है यम सब्सक्रा हिख्यां सब्सक्राइब 30 लग सब्सक्राइब 20 आधे मिंतर करें दिए कि वाक खोगते हैं थे तो कि सब्सक्राइब यह कुटता ही जाया कोई भी बीमारीयों उचऱ में हाथ रावने के इसवेसा 3सि पुरिये को एक टीम्नकर चाह Perhaps तो हम उस नर्व उस्टूलेट कर रहे हैं झो भॉक दर नियूलांट करहे हैं ऀह से लटल कऱिये कंदले करें तो आप 2011 से नर्व को किरिये क анयल करें अधार यंसे बढ़ा हुआ है तो एसे में हमला आप मेश में था इन कॉश्टूलेट करेंगे अगर अग्याल करें सब्सक्राइबें, तो districts wanna Grund water Id and Dr. Pigman consultant速 जय भी है? ने आधे सवाफरा थी मिनिटे कि आपने आपिसघ जाले कि आपरा जो है स्वाफरा भ Save I Fruit और चक्रॉचर मैंतर टीम पार एचम को मिनित अपना है जितनी प्रोख्त अगर में ho ज़्याधी प्रोभ्लम में तो इसको भी सुमय घुपएर साम कर से लिए अगर बैट प्रउब्लम के लिए अगर चरुवार रग़री है मेरी अगा अगर इसम ने बिल में लग रहते हैं तो अगर स्टर्टेम आगर कटेस लिए तो आप इसे तीम बार करें और 21 दिन लगातार करें 110 परसंट आपको अपनी बोड़ी के लिए हैं, हर तफिक के लिए हैं, तो कि बोड़ी पहले अपने नेचर को बदलती है, फिर बीमारी आती है, तो अकर हम नेचर को ठीक कर लेंगे, तो बीमारी के लिए हैं, जी बहुत सो मेरे प्यारे व्यूवर्स, आप देख रहे हैं, हमारे जो डिजीजेस बेसिकली इन तीन चीजों से ही कनेक्टेड होती हैं, हमारे लंग्स, किड्नी और स्टमक, आपको सभी को पता है कि पेट ही सभी बिमारियों की जड़ है, ये मैं नहीं कहती, ये सभी बड़े कहते ह हैं, अगर पेट सफा तो बिमारी दफा, ऐसा हमारे सर भी बताते थे हमें, और इसके साथ मैं चीज़ बताना चाहूंगे, मेरे को आसिड़ी की प्रॉब्लम बहुत जादा थी, मैं इतना जाद होने लगी थी कि ग्यास सर पे चड़ती थी, और कम से कम जब तक 10 वॉमिटि या मैं मिजरेबल स्थिती में थी मेरी हालत, मैंने सर से ट्रीटमेंट लिया और टाच वॉड मैं ठीक हूं अब, ठीक है हलकी फुलकी प्रॉब्लम आती रहती हैं, वो तो देखिए हमारे उसी खाने पीने की गड़वर से ही होती है, पर सर ने जब मुझे ट्रीटमेंट द शरीर से घूमने लगी है, और इतना अच्छा महसूस होता है, शरीर इतना हलका, मूड इतना अच्छा रहता है, जब आप क्यूंकि तंदरोस्त होते हैं, तो आपका मूड अच्छा रहता है, सब चीज एक दम स्मूद लेस, फ्लॉवलेसली चलती है, जो आपको बहुत हेल के लिए भी और ठीक करने के लिए भी आप ही जिम्मेवार हैं, आप ही ने बीडा उठाना है, और जैसे की सर ने बताया, 21 दिन तक आपको हर वो चीज करनी है, देखिए अगर आप डॉक्टर के पास भी दवाए लेने चाते हैं, तो वो फीवर के लिए भी कहता है कि जी त करनी है, वो धीरे ने आपके दिमाग में आप्यार करनी है, वो धीरे धीरे आपकेmake़े आगर आप करना पको हर दिमाग में करना मत में जाता ह flipping है कि दिमाग संखने हैं čिज और ने नियोक करने था अजं़ताने लगती है और वो बिलकुल सुचारो रूप से चलने लगती है же Sब हमारा दिल दिमाग एक बच्चा है जैसे हम चोटे बच्चे को समझाते हैं ऐसे हमें इसको भी समझाना पड़ेगा कि हमारे लिए क्या सही है और क्या गलत है और उस पहाव में इसको ले जाना पड़ेगा जैसे हम ने निवारवे बात की ये बहुत ही बड़िया साइंस है अगर हम लोग कोर्स करना चाहें तो कहां से कर सकते हैं देखें कोर्स के लिए आप आज नीरो थरपी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं वहां ज़कर नीरो थरपी आप सर्च करेंगे कोर्स डालेंगे तो आपको सारी की सारी इंटरमेशन में जाएगी हम पिसले 10 साल से नीरो थरपी कोर्स करा रहे हैं मैंने बताया ज़िए आप इस कोर्स को करते हैं लगबग एक साल और श्यमीने का ही पोर्स है इसको कंप्लीट की निगाद आप नीरो थरपीज बन जाते हैं और देश में कहीं पर भी नीरो थरपी की सेवाएं देखें जी सो मेरे फ्यारे फ्रेंड्स जो भी डॉक्तर बनना चाहते थे जिनका सकते हैं जिससे आप अपने बेसिक ट्रीटमेंट्स खुद कर सकते हैं और दूसरों को भी अपने घर में अपने तो परिपून हो सकते हैं कि आप अपना ट्रीटमेंट कर सकें और अपने घरवालों को अपनी सेवाएं दे सकें तो सर कुछ टिप्स बताएंगे आप हमारे यह बिल्कुल दीज बाता है कि नीरो थरफी आज बिना मेडिसी के लोगों काम करें लेकिन मेरा उद्देश इजिए नहीं कि लोग बीमार पड़े हैं सबसे पहले हम बीमार ना पड़े तो हमें क्या करता है हमारी डाइट अगर मैं सोच रहना है तो डाइट को करिए मौसम के अनुसार ही पल और सब्जे के इस्टमाल करें जो मौसम में जो पल और सब्जी आते हैं उसका इस्तमाल करना है आप देखते हैं नीचे के हिसाब से तो जो मौस्तम में आ रहे हैं उसे एक्सेप्ट करों वही खाएं वही हमारे लिए फायदी मन्या दूसरी जी टाइमिंग बिल्कुल ठीक करें खाने पेरी का सुबह रेक्वाश्ट आपका साथ से आठ बजी साड़े अब तक हो जाना चाहिए लंच इमारा एक से दो बजी हो जाना लेना चाइज है अपने आपको फिट रखिड लिए करने चाहिए तो बीस मिनेट के म जिए चाहिए का मैसम इसको चालीच तो शानीच गारे लिए नहीं पढएंगे अगर आप भीमार पढ़ते है तो हमें उन की सापके सारा लेने जो हमें बिना मेडिसिन्स के बिना सर्टिफेक्टे ठीक कर सकती हैं जी को क्योंकि बॉड़ी नेचुरल तरीकी चे ठीक होगी तो फो फोल पर्मनेंट ठीक होगी और लंगे समयता की तो उस समय पर नीरो सर्बी की घूमिक आ जाती है पहला कि आप बभवान करें आप बुलवार ना पड़ करें और अपनी बेढ़िदिक को ठीकर लीजिए एक मिनट में कम से कम जटनी स्वाश ले सकते हैं प्रयाद करिये अहुतना आप करें कि हमारे बहुए हैं हम जितना एक मिनट में कम करेंगे उतनी लंबी हैनि कि हम सुष्ठ ना ज़्यादा रहें मैं इंगे तो हम ने थे सब्सक्राइब करना चाहते हैं या अपने आपको कैसे स्वस्त रख सकते हैं और बेसिक ट्रीप्मेंट के टिप्स और ट्रिक्स दिया है बाकी मेरे कोई भी प्यारे विवर उन सर से आगे संपर करना चाहते हैं या आगे कोर्स परस्यू करना चाहते हैं तो आपको उसमें डीटेल्स कॉमेंट सेक्षिन में मिल जाएंगी थांक यू थांक यू थांक यू थांक यू सो मच पर सर बीइंग ऑन दे शो आप आए इतना भरपूर ग्यान दिया समय दिया बहुत बहुत धन्यवाद करता है यू खिर थांक आपके कारिक्वां में देता हूं आपके ब्लियूर्स को कि विए को पोड़ घ्री दिया और लोगों को भी पता है ऐसे कारिक्वां को ब्रेजाने कुछाएं कि यह जानकारी है तो यह स्चारिक्वां तो उन्हा आप अपना धेर सारा प्यार हमें देते रहिएगा धन्यवाद